एमदाबाद बॉम्बे हाइवे नंबर 48 कोई भी होटल में चाय पीने जाओ तो 20 रुपिया, 25 रुपिया, कुछ खाना खाने जाओ, सिंपल तो भी 200 रुपिया, 400 रुपिया एक आदमी का हो जाता है सेवा विवे करके NGO, जो में हाइवे मतलब विरार शिरसाड के पहले, श्री जीवदया तिर्तदाम जैनों का एक तिर्तदाम है, और एक बहुत अच्छी गोशाला बनाई है इसी हाइवे पर एक सेवा विवेक ग्रामेन मॉल, आदिवासियो विस्तार के हाथ से बनाई हुई सामान सामगरी और और ओर्गनिक गीरगाई का बिलोना गी और खाने का सब सामान के साथ में बहुत की उत्तम सेवा का प्रकौल, प्रकल्प जो किया जाता है, वो विवेक द्वारा किया जाता है आईए कुछ क्या दिखा जाए रहे सभी ओर्गनिक चीज और अहिंसक प्रकार से बनाई हुई चीज का वित्रंग ओर्गनिक देशी सागबाजी और बहुत सारी प्रकल्प ये आदिवासियों के द्वारा बनाई गए सब बांस के अलग-अलग आइटम, मिट्टी के आइटम और आदिवासी लोगों को रोजगार देने का एक बहुत ही बढ़िया प्रकल्प साथ में coconut oil, बहुत सारी केरला पाउडर, करेला का पाउडर, गोमूत्र, हर्बल दवाईया, और्गनिक आइटम, शैंपू, दाल, चावल, और्गनिक बहुत सारी आइटम इसके साथ में सेवा विवेक ने एक बहुत ही बढ़िया, यह हाईवे पर लोग आने जाने खाने वाले, कोई भी होटल में 200-400 रुपे का बिल बिनता है, यहाँ पर यह सेल्प सर्विस और भाई साब बैठे है, भाई साब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर, खाने पीने के ल प्राइवर तो 10-20 रुटी खा लेते हैं, जितना खाते हो उतना खिलाते हो, बहुत बढ़िया बात है, और सिरफ चावल दाल का आपने बताया अभी, दस रुपे में, जितना चावल दाल खा सकते हो उतना, बहुत ही बढ़िया सेवा किये, वीपेल, RSS संग परिवार का ए और साथ में 35 रुपिया, ये कोई ऐसा नहीं कि घरीबों के लिए, कोई भी बड़ी-बड़ी मर्सीडिस गाड़ी लेके भी मेरे सामने आए, वो भी यहाँ पर भोजन किया, और बहुत ही फ्रेम से करें, बहुत ही सेवा का प्रकल्प, और ये अनन दायक लेने जैसा है, मे कि में से करी ले में ले ले भी बड़ेशनार्ण कि आ़ बहुत ही उा है और ले पांनी के लिग में था ऑज़ी लेखंचल्बाविया, ये को भी में भी में, भी में Teaching